जय श्री कृष्णा। katha kahani Geet चैनल में आपका स्वागत है। शीतला माता की कथा। एक बार एक राजा के इकलौते पुत्र को शीतला निकली। राज्य में एक काछी पुत्र को भी शीतला निकली। काछी परिवार बहुत गरीब था, किंतु भगवती का उपासक था। वह धार्मिक दृष्टि से सभी नियमों का पालन करता था। प्रतिदिन नियम पूर्वक भगवती की पूजा होती थी। नमक खाने पर पाबंदी थी। सब्जी में छोंक नहीं लगाता था और न कोई वस्तु भुनी तली जाती थी। गर्म वस्तु न वह स्वयं खाता और न शीतला युक्त बालक को खिलाता। इस प्रकार उसका पुत्र शीघ्र ही ठीक हो गया। उधर जब राजा से राजा के लड़के को शीतला का प्रकोप हुआ तो तब से उसने भगवती के मंडप में सतचंडी का पाठ शुरू करा रखा था। रोज हवन व बलिदान होते थे। राजपुरोहित को सदा भगवती की पूजन में निमग्न रहते थे। राजमहल के रोज कड़ाही चढ़ती, विविध प्रकार के गर्म स्वादिष्ट भोजन बनते थे। इसका परिणाम यह होता है कि वह लजीज भोजन की गंध से राजकुमार का मन मचल उठता। वह भोजन के लिए जिद करता। एक तो राज का वो दुलारा इकलौता, इस कारण उसे अनुचित जिद की पूरी की जाती थी। इस पर शीतला का कोप घटने के बजाय बढ़ने लगा। शीतला के साथ साथ उसके बड़े बड़े फोड़े भी निकलने लगे, जिससे खुजली व जलन अधिक होती थी। शीतला की शांति के लिए राजा जितने भी उपाय करता वह सब व्यर्थ हो जाते थे। एक दिन राजा के गुप्तचरों ने उसे बताया कि काछी पुत्र को भी शीतला निकली है, पर वह बिल्कुल ठीक हो गया है। यह जानकर राजा सोच में पड़ गया कि शीतला को इतनी सेवा कर रहा हूँ, पूजा व अनुष्ठान का कोई कमी नहीं है, पर मेरा पुत्र अधिक रोगी होता जा रहा है, जबकि काछी पुत्र बिना सेवा पूजा से ही ठीक क्यों हो गया है। इसी सोच से उसे नींद आ गई। श्वेत वस्त्र धारिणी भगवती ने उसे स्वप्न में दर्शन देकर कहा कि हे राजन, मैं तुम्हारी सेवा अर्चना से प्रसन्न हूँ, इसलिए आज भी तुम्हारा पुत्र जीवित है। इसके ठीक न होने का कारण यह है कि तुमने शीतला के समय पालन करने योग्य नियमों का उल्लंघन किया। तुम्हें ऐसी हाल में नमक का प्रयोग बंद करना चाहिए। नमक से रोगी के फोड़ों में खुजली होती है। घर की सब्जियों में छोंक नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि इसकी गंध से रोगी के मन उन वस्तुओं को खाने के लिए ललचाता है। रोगी का किसी के पास आना जाना मना है, क्योंकि यह रोग दूसरों को भी होने का भय रहता है। अतः इन नियमों का पालन कर तेरा पुत्र अवश्य ही ठीक हो जाएगा। विधि समझा कर देवी अंतर्ज्ञान हो गई। प्रातः से ही राजा ने देवी की आज्ञानुसार सभी कार्यों की व्यवस्था कर दी, जिससे राजकुमार भी सेहत के अनुकूल प्रभाव पड़ा और वह शीघ्र ही ठीक हो गया। जय माँ शीतला की।